कि आपको पता है कि Indian gaming industry जिसमें आज मिलियंस ऑफ प्लेयर्स हैं एंड वर्ल्ड का one of the biggest player base भी, इसकी शुरुआत कैसे हुई थी? हम अक्सर सोचते हैं कि इंडिया में लोगों को गेम्स बनाने नहीं आते, बट भूल जाते हैं हमारी लंबी हिस्ट्री के बारे में। बहुत लोगों को नहीं पता होगा कि वर्ल्ड का first Spider-Man mobile game India में बना था, BioShock Mobile India में बना था, आर्या टू की डेवलपमेंट का बड़ा हिस्सा इंडिया में हुआ था और बहुत से ट्रिपल ए गेम्स को बनाने में इंडियंस का हाथ है। आज की इस वीडियो में हम ऑलमोस्ट तीस से पैंतीस साल पीछे जाने वाले हैं और वहां से लेकर आज तक की जर्नी देखेंगे कि हमारे यहाँ की गेमिंग इंडस्ट्री कैसे शुरू हुई, हमने क्या क्या अचीव किया एंड आज कहां पर हैं हम। वीडियो लंबी होने वाली है, सो popcorn लेकर बैठ जाना एंड इस वीडियो को लिखने में, एडिट करने में एंड बनाने में हमारी games gossip india की पूरी टीम ने बहुत मेहनत करी है, इसलिए भाई लाइक का बटन तो जरूर प्रेस कर देना। एंड साथ ही भाई स्पेशल thanks to Rishi Alwani जो कि इंडियन गेम्स एनालिस्ट है एंड उन्होंने इस वीडियो की रिसर्च में काफी हेल्प करी है। इवन इस वीडियो का मैक्सिमम कंटेंट जो लिया गया है वो उनकी पास्ट जर्नलिज्म की वजह से ही हो पाया पॉसिबल, सो इसलिए उन सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलते हैं यार अर्ली नाइंटीज़ के उस टाइम में जब राकेश दुग्गर और हसमुख गड़ा ने 10 लाख के इन्वेस्टमेंट के साथ मेज मार्केटिंग स्टार्ट की थी। ये स्टार्ट करने का उनका मेन एम था गेमिंग को इंडिया में इंट्रोड्यूस करवाना, और क्योंकि उस टाइम इंडिया में वीडियो गेम्स का एक नया कंसेप्ट था तो काफी बेस्ट टाइम था स्टार्ट करने का। उन्होंने कोलंबस नाम के एक लोकल आर्केड गेम मेकर के साथ पार्टनरशिप की और गेमिंग कंसोल्स बेचने शुरू किए। बट क्योंकि उस टाइम लोगों की कमाई इतनी ज्यादा नहीं होती थी और कंसोल्स वगैरह थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज के हाई प्राइस टैग के साथ आते थे, जिस कारण उनकी इतनी सेल्स नहीं हो पा रही थी। Low sales and down phase के चलते हुए रिटेलर्स ने अपने शॉप से एंड शेल्फ्स में से कंसोल रखने से मना कर दिया, क्योंकि रिटेलर्स तो कंसोल्स खरीद लेंगे लेकिन जब आगे कोई उन्हें नहीं लेगा तो ये उन्हीं का ही घाटा है। इस हाई प्राइस टैग ने प्रॉब्लम्स क्रिएट कर दी थी और फिर ना चाहते हुए भी मेज कंपनी को एक काफी रिस्की स्टेप लेना पड़ा। उन्होंने रिटेलर्स को कंसाइनमेंट बेसिस पर स्कीम ऑफर करी जिसमें कंपनी कंसोल्स को बिकने के बाद ही रिटेलर्स से पैसे लेगी और इससे रिटेलर्स का कोई भी लॉस नहीं होगा। अब वैसे तो ये काफी रिस्की स्ट्रैटेजी थी बट लकीली काम कर गई एंड सिर्फ तीन महीने में ही उनकी हजार से भी ज्यादा यूनिट सेल हो गई थी। कोलंबस के साथ पार्टनरशिप खत्म होने के बाद मेज ने 1995 में सेगा के साथ पार्टनरशिप करी और उन्होंने सेगा मेगा ड्राइव टू का प्राइस ड्रॉप करके उसके साथ सोनिक द हेजहॉग और माइकल जैक्सन मून वॉकर जैसे पॉपुलर गेम्स को बंडल में दिया। उस टाइम इंडिया में क्रिकेट की पॉपुलैरिटी को देखते हुए उन्होंने ब्रायन लारा क्रिकेट का एक यूनिक इंडिया स्पेसिफिक बंडल भी निकाला एंड ये स्ट्रैटेजी भी काफी सक्सेसफुल रही। इस दौरान उन्होंने खूब कमाई करी लेकिन सेगा ने ना जल्दी इंडियन मार्केट छोड़ दी, जिसके बाद मेज के सामने कई प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई और उन्हें कई चैलेंजेस का सामना भी करना पड़ा। लिटरली उनका जमा जमाया बिजनेस बंद हो चुका था भाई, जिसके ऊपर उन्होंने दिन रात मेहनत करी थी। पर कहते हैं ना कि अगर आपके अंदर स्किल्स एंड नॉलेज होगी तो आप कभी भी सक्सेसफुल हो ही जाओगे और इसी चीज का बेहतरीन एग्जांपल हमें 1997 में देखने को मिला जब दुग्गर और गड़ा ने मिताशी नाम से अपनी खुद की ब्रांड लॉन्च करी। उन्होंने game in extreme console introduce किया जो कि सेगा के गेम्स चला सकता था, साथ ही उसमें कुछ इनबिल्ट टाइटल्स भी थे और इधर भी उन्होंने सेम बंडल्स वाली ही स्ट्रैटेजी अपनाई। अगेन क्रिकेट की पॉपुलैरिटी को देखते हुए उन्होंने इस बार भी एक सिंपल एट बिट क्रिकेट नाम का गेम लॉन्च किया एंड लकीली मिताशी के लिए स्टेप रियल गेम चेंजर साबित हुआ। ये गेम इतना पॉपुलर हुआ कि इसने सिर्फ दो महीने में one lakh eighty five thousand cartridges sell करवा दिए। कार्ट्रिजेस ये वो फिजिकल कैसेट्स होती है जिसमें हम गेम स्टोर करते थे एंड एक कार्ट्रिज भाई दो सौ पच्चीस रुपए की आती थी उस टाइम, जो कि अभी के लिए कम है बट पहले तो भाई बहुत ज्यादा हुआ करता था अमाउंट। इतना हाई प्राइस होने के बावजूद भाई काफी तगड़ी सेल्स हुई उनकी। सब कुछ एकदम मक्खन चल रहा था, लेकिन बढ़ते टाइम के साथ गेमिंग इंडस्ट्री भी इवॉल्व होती गई एंड Sony के प्ले स्टेशन ने सीडी बेस्ड गेम्स को इंट्रोड्यूस किया जो लोगों को better graphics and sound offer करते थे। एंड धीरे धीरे और एडवांस टेक्नोलॉजी आई और गेमिंग इंडस्ट्री 2D से 3D पर शिफ्ट होने लगी। इन सब चीजों की वजह से पुराने कार्ट्रिज बेस्ड कंपनीज जैसे कि मिताशी वगैरह को काफी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी और यहाँ अब Indian gaming industry के अर्ली डेज का एरा एंड हो चुका था। बट कहते हैं ना कि end is the beginning, and इसीलिए ये शुरुआत थी एक न्यू एरा की, एकदम न्यू टेक्नोलॉजी की एंड पूरी इंडस्ट्री में एक ड्रास्टिक चेंज की। अब हम आ चुके थे अर्ली 2000s के टाइम में, जब गेमिंग इंडस्ट्री को लोग थोड़ा बहुत जानने लगे थे। इस दौरान Indian gaming में काफी चेंजेस भी देखने को मिले। लेट 90s में पीसी के सेल्स बढ़ रही थी और इसमें 8 बिट कंसोल्स को रिप्लेस कर दिया, बट स्टिल कंप्यूटर्स महंगे हुआ करते थे और उस टाइम पर अपना खुद का कंप्यूटर लेना एक बहुत बड़ी बात होती थी। वो तारक मेहता का कंप्यूटर वाला एपिसोड याद है? सेम वैसे ही सीन होता था, जिस कारण गेमिंग पार्लर्स एंड कैफे वालों ने मौके का फायदा उठाया और हर शहर में लोगों ने काम शुरू कर दिया। पीसीज की हाई कॉस्टिंग एंड गेमिंग में इंटरेस्ट होने के कारण ये कैफेज गेमर्स के लिए एक हॉटस्पॉट बन गए, जहां वो Counter Strike, Age of Empires और नीड फॉर स्पीड जैसे गेम्स खेलते थे। हम लोगों को तो उस टाइम कुछ पता ही नहीं होगा, बट अपने पेरेंट्स से एक बार पूछ कर देखना उस टाइम कितने ज्यादा मजे आते थे दोस्तों के साथ कैफेज पर जाकर गेम्स खेलने में। वो भी एक अलग ही एक्सपीरियंस हुआ करता था। इन कैफेज ने एक स्ट्रॉन्ग गेमिंग कम्युनिटी क्रिएट करने में भी मदद करी, जहां लोग आपस में कम्पीट और कोलैबोरेट कर रहे हैं। सही में इनका भी हमारी गेमिंग इंडस्ट्री ग्रोथ में बहुत बड़ा योगदान रहा है। इवन 2003 में तो माइक्रोसॉफ्ट ने रिलायंस के वेब वर्ल्ड्स के साथ पार्टनर किया था, जहां हेलो की मल्टीपल चैंपियनशिप्स कराई गई थी। इस टूर्नामेंट को इंडिया की मेजर सिटीज में कराया गया था, जहां 7000 गेमर्स तक रीच करने का एम था और इसका प्राइस पूल था 1 लाख का and free tickets to Los Angeles, जहां वर्ल्ड वाइड हेलो चैंपियनशिप्स का फाइनल होने वाला था। पीसी एंड कंसोल गेमिंग के साथ मोबाइल गेमिंग भी धीरे धीरे इमर्ज होने लगी। अर्ली 2000s में स्नेक और स्पेस इंपैक्ट जैसे बेसिक मोबाइल गेम्स काफी ज्यादा पॉपुलर हुए और ये तो मेरे को भी याद है, नोकिया के फोन में वो सांप वाला गेम बहुत ज्यादा खेला है भाई मैंने भी। स्टार्टिंग में जब मैंने फोन में स्नेक गेम ढूंढा था ना, सही में उस टाइम पे एक्साइटमेंट अलग ही लेवल की थी। इस पीरियड में gaming cafes, PC and mobile gaming के कारण गेमिंग लैंडस्केप में भी एक सिग्निफिकेंट शिफ्ट हुआ, जिससे गेमिंग ज्यादा वाइड ऑडियंस के लिए एक्सेसिबल हो गई। और इस वक्त भाई 1997 के बाद ना इंडिया में खुद की कई बड़ी बड़ी वीडियो गेम कंपनीज भी स्टार्ट हुई, जिनमें से Dhruva Interactive, India Games and Nazara Technology जैसी कंपनीज ने नाम कमाया। ध्रुवा इंटरैक्टिव को तो first Indian game development company का भी टाइटल मिला हुआ है और इसीलिए इन्हें मार्केट को समझने के लिए ना काफी टेस्ट एंड ट्रायल करने पड़े और कई चैलेंजेस का भी सामना करना पड़ा। लेकिन कई चैलेंजेस के बावजूद इस कंपनी ने इंडस्ट्री में अपना नाम बनाया और इन्होंने आगे चलकर पेडे 2 एंड फोर्जा होराइजन 3 जैसे टाइटल्स में भी अपना कंट्रीब्यूशन दिया। 26 नवंबर 1998 को ध्रुवा इंटरैक्टिव, जो कि इंडिया का पहला गेम डेवलपमेंट स्टूडियो था, उन्होंने अपना पहला कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, जिसमें उन्हें फ्रेंच पब्लिशर इन्फो गेम्स के गेम मिशन इम्पॉसिबल का पीसी वर्जन डेवलप करना था। जब ये न्यूज इंटरनेशनल गेमिंग प्रेस तक पहुंची, सब लोग सोच रहे थे कि यार इंडिया भला कौन सा गेम बना रहा है, क्योंकि उस वक्त इंडिया का गेमिंग मार्केट में कोई वजूद ही नहीं था। ये सब एक 20 मंथ लॉन्ग R&D का रिजल्ट था, जो कि 1997 में शुरू हुआ था, जिसमें उन्होंने बिना किसी हार्डवेयर एक्सेलरेशन के स्क्रैच से एक थ्री गेम इंजन बनाया था, जो स्पेशली पेंटियम प्रोसेसर के लिए था। इस प्रोजेक्ट के दौरान ध्रुवा के एम्प्लॉयज 5 से बढ़कर 15 हो गए थे, जिस दौरान इन्हें एक प्रॉपर गेम डेवलप करने का एक्सपीरियंस भी मिला। भले ये गेम कभी लॉन्च नहीं हो पाया, लेकिन इसी प्रोजेक्ट से उनकी टीम ग्रो हुई और उन्होंने काफी नाम कमाया। फिर 1999 में विशाल गोंडर सर ने सिर्फ 5 मेंबर्स की टीम के साथ इंडिया गेम्स की भी शुरुआत करी थी, जो इतनी बड़ी बन गई थी कि 2012 के टाइम उसकी वैल्यू 400 से 500 करोड़ तक की हो गई, जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे। खैर, फिर इसके बाद ईयर 2000 में स्टैब्लिश हुई नजारा टेक्नोलॉजी, जिन्होंने मोबाइल एंड ऑनलाइन गेम्स पर फोकस किया। इनका मेन एम गेमिंग को लोकल ऑडियंस के लिए रिलेटेबल बनाना था और यही चीज इनके लिए सक्सेसफुल भी साबित हुई। बाहर के गेम्स की सक्सेस को देखकर इंडियन गेम डेवलपर्स ने ऐसे टाइटल्स बनाने शुरू करे जो कि लोकल ऑडियंसेस के साथ रेजोनेट करे, like Bollywood movies and cultural theme से इंस्पायर्ड गेम्स बनाना। और ऐसे ही सोचकर इंडिया गेम्स ने सबसे पहला Indian game Yodha the warrior बनाया, जो कि ईयर 2000 में रिलीज हुआ था। एक फर्स्ट पर्सन पीसी गेम था जो कि कारगिल वॉर पर बेस्ड था। Originally game Bollywood movie Sholay से इंस्पायर्ड एक शूटर गेम होने वाला था, but funds and licence issues की वजह से डेवलपर्स को इस गेम की थीम चेंज करनी पड़ी। और फंडिंग का इशू सॉल्व करने के लिए इन्होंने पेप्सी के साथ कोलैबोरेट किया था, जिसमें जब आप एनिमीज के डेन में जाते हो तो पेप्सी का वो आइकॉनिक स्लोगन प्ले होता है, ये दिल मांगे मोर। इसी के साथ गेम की मार्केटिंग के लिए एक म्यूजिक वीडियो भी बनाई गई थी। इतना कुछ उस टाइम पे होना सही में बड़ी बात थी। इस गेम की टोटल 10,000 कॉपी सेल हुई और इससे कंपनी को काफी रिकग्निशन भी मिला। इसके बाद उन्होंने 2003 में फेमस फ्रेंचाइज स्पाइडरमैन का फर्स्ट मोबाइल गेम भी डेवलप किया। जी हाँ, वर्ल्ड का first official Spiderman mobile game India में ही बना था, जो एक side scrolling level based game था और एक गेम बॉय एडवांस के स्पाइडरमैन मिस्टीरियोस मैनेस से इंस्पायर्ड था। बढ़िया कंसेप्ट एंड गेम प्ले होने के कारण ये इंडिया गेम्स का one of the most successful title भी बना, जिसने मिलियन डॉलर्स के आसपास का रेवेन्यू जनरेट किया था, वो भी सिर्फ आठ महीनों में। ये गेम Indian gaming industry के लिए एक अचीवमेंट था और बाहर के बड़े बड़े कंपनीज को भी दिखा कि इंडियन डेवलपर्स भी एक दमदार गेम बना सकते हैं। खैर, फिर 2007 में जब Indian company UTV software communications ने इंडिया गेम्स का मेजॉरिटी ऑफ स्टेक एक्वायर कर लिया तो उसकी रीब्रांडिंग करके इसका नाम यूटीवी इंडिया गेम्स कर दिया गया। और फिर 2011 में 100 मिलियन डॉलर्स में डिज्नी ने एक्वायर भी कर लिया। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग एक्विजिशन के टाइम पे इंडिया गेम्स 11 मिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू के साथ पर ईयर भाई 400,000 डॉलर्स का प्रॉफिट भी कमा रही थी। योद्धा द वॉरियर के बाद और भी कई इंडियन डेवलपर्स इंस्पायर हुए गेम डेवलप करने के लिए। 2008 में लॉन्च किया जाता है गजनी द गेम, जिसे इंडिया का फर्स्ट थ्री गेम भी माना जाता है। ये गेम बॉलीवुड की हिट मूवी गजनी पर बेस्ड था, जिसे एफएक्स लैब्स ने डेवलप किया था। एंड ये सबसे पहला इंडियन गेम्स में से एक था जिसने ट्रिपल ए प्रोडक्शन क्वालिटी को एटलीस्ट देने की कोशिश करी थी। इसकी स्टोरी लाइन गेम प्ले के मूवी प्लॉट से इंस्पायर्ड थी एंड इसे कंप्लीट करने के लिए आपको गेम में पांच लेवल्स कंप्लीट करने होते थे, जिसमें गेम का मेन प्रोटैगनिस्ट संजय सिंघानिया की स्टोरी दिखाई जाती है, जिसका रोल आमिर खान ने खुद किया था। ये गेम मैक्स पेन से काफी ज्यादा सिमिलर था, जो इंडिया में ऑलरेडी पॉपुलर हो चुका था और इसी कारण इस गेम ने भी काफी अच्छा परफॉर्म किया। गजनी द गेम को फिफ्टीन डॉलर्स में बेचा जा रहा था, मतलब उस टाइम के अप्रॉक्स सिक्स हंड्रेड रुपीज, और गेम ने टोटल फोर करोड़ रुपीज भी कमाए थे। फिर 2009 के बाद से इंडिया में बने काफी सारे प्लेस्टेशन गेम्स देखने को मिले और उन्हीं में से एक था हनुमान बॉय वॉरियर। ये इंडियन माइथोलॉजी पर बेस्ड पहला थ्री डी गेम था, जिसमें हमें हनुमान जी बनकर गेम में आने वाले राक्षसों से लड़ना होता है। गेम में टोटल नाइन लेवल्स थे और इंटरेस्टिंग चीज ये थी कि यार गेम में हिंदी लैंग्वेज का भी सपोर्ट दिया गया था, जिस वजह से लोगों को खेलने में और भी ज्यादा मजा आया। अब वैसे तो इंडिया का फर्स्ट कंसोल गेम होने की वजह से इसे काफी हाइप मिली, लेकिन फेम के साथ साथ इसे काफी क्रिटिसिज्म एंड कंट्रोवर्सीज का भी सामना करना पड़ा। US based Universal Society of Hinduism के लीडर राजन जैद का कहना था कि हम गेम में हमारे हिंदू गॉड हनुमान जी को कंट्रोल कर रहे हैं और ये चीज हमारे हिंदू सेंटिमेंट्स को हर्ट करती है और इसीलिए गेम को टेक डाउन या फिर हनुमान जी के करेक्टर को रिप्लेस की जाने की भी डिमांड होने लगी। बट एट द एंड ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इंडिया में इस गेम की काफी स्ट्रॉन्ग इनिशियल सेल्स देखने को मिली थी। Sony इंडिया के रीजनल मैनेजर अत्रिंद्र बोस ने बताया कि गेम ने अपने फर्स्ट डे पर टेन थाउजेंड यूनिट्स बेच दी थी। एंड सिर्फ यही नहीं, Sony ने थर्टीन डेवलपर्स के साथ पार्टनर किया था to make games in India, जिनमें इंडिया गेम्स, ध्रुवा इंटरैक्टिव और एक नया स्टूडियो ट्राइन भी शामिल था। ट्राइन को आप इंडिया का पहला कंसोल स्टूडियो भी कह सकते हो, जो पी एस टू के लिए गेम्स बना रहे थे फॉर Sony. इनके यहाँ some of the most talented लोग काम करते थे एंड इनके स्ट्रीट क्रिकेट गेम्स काफी चले थे। आगे चल के इन्होंने रावण मूवी पर गेम भी बनाया था, जिसे शाहरुख खान ने खुद प्रमोट किया था, बट जल्दबाजी में बनाने की वजह से वो कुछ ज्यादा खास चला नहीं। इवन वो स्टूडियो मुंबई पर बेस्ड एक स्ट्रीट रेसिंग गेम भी बना रहे थे एंड एनडीटीवी पे अगर आप आज भी देखोगे ना तो उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी। इसे इंडिया का फर्स्ट थ्री डी गेम भी कहा जा रहा था, जहां मुंबई सिटी में आप लोग रेस कार्स भगा रहे होते and from the looks of it game actual में काफी अच्छा लग रहा था, but mismanagement and financial issues की वजह से कंपनी बंद हो गई। स्टिल Sony का first attempt to support Indian developers was not that bad, जहां हनुमान बॉय वॉरियर एंड देसी अड्डा जैसे कुछ इंटरेस्टिंग गेम्स निकल कर आए थे। इस रेवोल्यूशन को लीड करने में ना एक और स्टूडियो बराबर हकदार है एंड वो है लक्ष्य डिजिटल। ईयर 2004 में स्टार्ट किया हुआ ये स्टूडियो इंडिया की रेप्यूटेड studios में से एक है। इन्होंने Electronic Arts, Ubisoft, Disney, Rockstar और नॉटी डॉग जैसे बड़े बड़े पब्लिशर्स के लिए भी काम किया है। इनका फोकस हमेशा से यही रहा है कि किस तरह हाई क्वालिटी सर्विसेज को डिलीवर किया जाए और इसी वजह से इनका नाम ग्लोबल गेमिंग इंडस्ट्री में काफी मशहूर भी हुआ। इनका overall 150 plus triple A game titles में कॉन्ट्रीब्यूशन रह चुका है, जिसमें उन्होंने art work, environment designing and character model जैसे अलग अलग वर्क करे हैं। इनके पोर्टफोलियो में ऐसे ऐसे गेम्स हैं जो किसी गेमर की ड्रीम लिस्ट जैसी लगती है। Games like Elden Ring, Destiny 2, Forza Motorsport, Street Fighter 6, Baldur's Gate 3, Alan Wake 2, Sea of Thieves, Microsoft Flight Simulator and even इस साल यानी कि 2024 का रिकॉर्ड ब्रेकिंग गेम पैलवर्ल्ड में भी इनका कंट्रीब्यूशन रह चुका है। और ये तो बस कुछ ही गेम्स के नाम गिनाए हैं मैंने आपको, इसके अलावा भी न जाने कितने सुपर डुपर हिट गेम्स हैं इनके पोर्टफोलियो में। इनका इंडियन और इंटरनेशनल टैलेंट का कॉम्बिनेशन ही इन्हें इतना यूनिक बनाता है और इनकी टीम्स मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स और गेम जॉनरास पर काम करने में माहिर है। एंड सिर्फ लक्ष्य डिजिटल ही नहीं बल्कि टेक्निकलर ग्रुप नाम से एक और स्टूडियो है जिन्होंने कई बड़ी कंपनीज जैसे कि ई ए, रॉकस्टार, कैपकॉम के साथ काम किया हुआ है। टेक्निकलर ग्रुप ने R D R two, Hogwarts Legacy, Resident Evil seven, Biohazard, God of War 2018, FIFA franchise जैसे कई बड़े गेम्स में वर्क किया था, जो अपनी Indian gaming कम्युनिटी के लिए काफी प्राउड की भी बात है। इन शॉर्ट बताऊं तो इन सभी studios का बहुत ही ज्यादा कंट्रीब्यूशन रहा है हमारी Indian gaming industry में। इन्हीं studios की वजह से बाहर की कंट्रीज में हमारा टैलेंट शोकेस किया गया है और हमें रिकग्निशन भी मिला है। इस वजह से इंटरनेशनल कंपनीज ने भी इंडिया में studios ओपन करे like E A, Ubisoft, Square Enix, Zynga and even Gameloft. Even Rockstar का भी इंडिया में स्टूडियो है जो उन्होंने ध्रुवा इंटरैक्टिव को एक्वायर करके बनाया था। आईजीडीसी 2022 में रॉकस्टार इंडिया की टीम भी आई थी, जहां उनकी प्रेजेंटेशन में पता चला कि आरडीआर टू की आर्ट पर कितना मेजर कंट्रीब्यूशन रहा है उनका। अब मैंने टाइमलाइन को थोड़ा सा तोड़ मरोड़ दिया है तो उसको साइड में रखते हैं अभी के लिए। एंड ये बता देता हूँ कि इंडियन टैलेंट की वजह से ही हमारे देशवासी जी टी ए सिक्स पर भी काम कर रहे हैं। जिन लोगों को नहीं पता उन्हें बता दूं कि जी टी ए सिक्स का जो वाइस बीच का एरिया होने वाला है उस पूरे एरिया को रॉकस्टार इंडिया को हैंड ओवर किया हुआ है, तो सही में बहुत ही बड़ी बात है अपनी कम्युनिटी के लिए। जरा आप खुद देखो, सुनने में कितना अच्छा लगता है कि जिन गेम्स को हम खेलते हैं, जो हमारे फेवरेट गेम्स हैं, उसमें हमारी कंट्री का भी कंट्रीब्यूशन है। और वैसे ये तो मैंने बस आपको ट्रिपल ए गेम्स ही गिनाए हैं। अगर मैं आपको डबल ए या फिर छोटे स्केल के गेम्स गिनाने लग जाऊं जो कि बाहर की कंट्रीज ने बनाए हैं और उसमें हम इंडियंस का कंट्रीब्यूशन रहा है, तो फिर ये पूरी वीडियो ही उसमें निकल जाएगी। मेनली मेरा पॉइंट यही है कि इंडिया में टैलेंट की कमी नहीं है।
अब बाहर के studios के लिए काम करते वक्त PC gaming and console gaming पर तो फोकस था ही, लेकिन साथ ही जो अपने इंडियन studios हैं जो कि इंडियंस के लिए गेम बना रहे हैं, वो मोबाइल गेमिंग पर भी फोकस कर रहे थे। और 2010 तक स्मार्टफोन्स भी आने लगे थे और इंटरनेट का एक्सेस भी इंप्रूव हो चुका था, जिस कारण मोबाइल गेमिंग इंडस्ट्री में हमें एक्सप्लोजन देखने को मिला। इसी दौरान हमें इंडिया गेम्स की तरफ से फेमस एफपीएस फ्रेंचाइज बायोशॉक के दो mobile games BioShock mobile and BioShock 3D देखने को मिले। ये गेम्स दो डिफरेंट वर्जन 2D and 3D में रिलीज करे गए थे एंड इस वर्जन का मेन एम प्लेयर को ओरिजिनल बायोशॉक फ्रेंचाइज का एक्सपीरियंस प्रोवाइड करवाना था। लेकिन इसकी डेवलपमेंट फेज में कई चैलेंजेस की वजह से ये गेम वो ओरिजिनल फॉर्म में नहीं आ पाए। लाइक ओरिजिनल डेवलपर से लिमिटेड गाइडेंस मिलना, लिमिटेड फाइल साइज होने की वजह से गेम को पार्ट्स में स्प्लिट करके लॉन्च किया जाना, जिसमें थ्री वर्जन को दो पार्ट्स में स्प्लिट किया गया था और टू वर्जन को तीन पार्ट्स में स्प्लिट किया गया था। बट स्टिल इन सभी चैलेंजेस के बावजूद इंडिया गेम्स ने नेक्स्ट लेवल वर्क किया था और ये प्रोजेक्ट फाइनेंशियली सक्सेसफुल भी हुआ। अब हम आ चुके थे 2010 के बाद के टाइम पीरियड में, जहां गेमिंग काफी ज्यादा पॉपुलर हो चुकी थी और गेमर्स की पॉपुलेशन भी पहले से डबल ट्रिपल हो गई थी। ढेरों गेम डेवलपमेंट स्टूडियो स्टार्ट हो रहे थे और नए नए गेम्स डेवलप भी हो रहे थे। इन सभी चीजों के साथ थोड़ी सी अच्छी एंड थोड़ी सी बैड न्यूज भी आती रही, जहां सबसे मेजर चीज थी बैक टू बैक दो फेमस studios का बंद होना। गेम लॉफ्ट एंड स्क्वायर इनिक्स के इंडियन स्टूडियो शटडाउन हो गए। अर्ली 2013 में गेम लॉफ्ट ने हैदराबाद का अपना इंडियन स्टूडियो बंद कर दिया था, जिस कारण 250 से भी ज्यादा गेम डेवलपर्स की जॉब चली गई। ये न्यूज सभी गेमर्स के लिए बुरी और शॉकिंग थी, क्योंकि जिस टाइम स्टूडियो बंद हुआ उस टाइम गेम लॉफ्ट अपनी फाइनेंशियल ग्रोथ सेलिब्रेट कर रहा था और फाइनेंशियल अच्छी ग्रोथ के बावजूद ऐसे एकदम से स्टूडियो बंद कर देना किसी को हजम नहीं हुआ। लोगों ने गेम लॉफ्ट से शटडाउन का रीजन भी जानने की कोशिश करी तो उन्होंने इस पर कुछ कहा नहीं। और फिर इसी के अगले साल 2014 में भी दो बड़ी चीजें हुई। पहली तो यह कि कीवर्ड स्टूडियो ने लक्ष्य डिजिटल को 4 मिलियन डॉलर्स में एक्वायर कर लिया, लेकिन लक्ष्य के को फाउंडर मनवेंद्र शुक्ल कहते हैं कि एक्विजिशन सिर्फ एक कैश इन्फ्यूजन था और गुड़गांव बेस्ड स्टूडियो का काम वैसे ही चल रहा है जैसे पहले चलता था। इस कैश इन्फ्यूजन की वजह से उनके एक्सपेंशन प्लान्स भी काफी बड़े हो गए। शुक्ल ने यह भी कहा कि उनका एम कभी कंपनी बेचना नहीं था बल्कि एक्सपैंड करना ही था, जो हुआ भी, क्योंकि जिस कंपनी की स्टार्टिंग में छह लोग थे वो उनकी टीम अब 250 तक पहुंच गई थी। एंड इनकी टीम्स अगर आप आज देखो तो सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि यूएसए, यूके एंड जापान में भी वर्क करते हैं। इसके अलावा अप्रैल 2014 में स्क्वायर इनिक्स ने भी अपना मुंबई का स्टूडियो बंद कर दिया, जिस कारण यहाँ भी काम कर रहे एम्प्लॉयज को निकाल दिया गया। इसके शटडाउन के पीछे का रीजन बताते हुए स्क्वायर इनिक्स ने कहा कि वो अपनी स्ट्रैटेजी में थोड़ा सा शिफ्ट कर रहे हैं और अभी वो ग्लोबल मार्केट पर इतना ज्यादा फोकस नहीं करेंगे। उनका मेन फोकस वापस से जापानीज आरपीजी टाइटल्स की तरफ ही लौटने पर होगा। पर हाँ, अगर ये studios बंद हुए तो कई नए स्टूडियो स्टार्ट भी हुए। दिसंबर 2016 में स्टार ब्रीज स्टूडियो नाम की एक स्वीडिश वीडियो गेम कंपनी ने बताया कि उन्होंने 8.5 मिलियन डॉलर्स में ध्रुव इंटरैक्टिव के 90.5% स्टेक को एक्वायर कर लिया। लेकिन कुछ साल बाद 2019 में कुछ फाइनेंशियल इश्यूज के कारण स्टार ब्रीज ने ध्रुवा इंटरैक्टिव के सारे स्टेक्स एक अमेरिकन पब्लिशर को बेच दिए और ये अमेरिकन पब्लिशर और कोई नहीं बल्कि रॉकस्टार गेम्स ही था, जिन्होंने 7.9 मिलियन डॉलर्स में ध्रुवा इंटरैक्टिव के 91.82% स्टेक्स को एक्वायर कर लिया। डील कंप्लीट होने के बाद रॉकस्टार इंडिया में टोटल 309 एम्प्लॉयज को भी लाया गया। एंड दूसरी तरफ नजारा टेक्नोलॉजीज इंडिया की शायद सबसे सक्सेसफुल वीडियो गेम कंपनी बन गई थी, जहां वो इंडिया की पहली वीडियो गेम कंपनी बनी to list on stock market और आज वो कंपनी एक सेंट्रल फिगर बन गई है इंडस्ट्री में टू लुक अप टू।
अपने डिफिकल्ट जर्नी में इन्होंने इंडियंस के लिए गेम्स बनाने पे फोकस किया एंड एक टाइम पे इतना पैसा कमाया कि दूसरी कंपनीज को भी सपोर्ट करना शुरू किया। इनकी शुरुआत तो एक प्लेटफॉर्म की तरह ही हुई थी जहां कुछ छोटी मोटी गेम्स हम खेल पाते थे, जिसके बाद इन्होंने फोन्स पर फोकस किया एंड वहां पे गेम्स बनाए। बट अगर आज देखें तो नॉडविन गेमिंग, डब्ल्यूसीसी बनाने वाले नेक्स्ट वेव मल्टीमीडिया, स्पोर्ट्स कीड़ा एंड और भी बहुत सी कंपनीज इनके पोर्टफोलियो का हिस्सा है और इनकी विजन को इंडिया के लेजेंडरी इन्वेस्टर श्री राकेश झुनझुनवाला भी बैक करते थे। अर्ली नाइन्टीज से लेकर अभी तक हमारी Indian gaming industry बहुत ज्यादा चेंज हो चुकी थी। एट बिट गेम से आज हम ट्रिपल ए टाइटल्स तक पहुंच चुके थे और एक ग्रोथ तो कुछ भी नहीं थी। असली बूम तो हमें 2020 में देखने को मिला था जब lockdown लग गया एंड घर में सब लोग खाली बैठे थे, बिजनेसेस बंद थे, जॉब्स घर से हो रही थी, इंडस्ट्रीज बंद पड़ी थी, लेकिन गेमिंग के लिए वो एकदम गोल्डन पीरियड था। ज्यादातर gamers PUBG, Free Fire, Among Us, Valorant, GTA five जैसे गेम्स खेलना पसंद कर रहे थे क्योंकि उसमें हम लोग दूसरे दोस्तों के साथ भी खेल सकते थे एंड इंटरेक्ट कर सकते थे और सब कुछ एकदम सही चल रहा था। लेकिन फिर एक दिन न्यूज आती है कि पबजी इंडिया में बैन हो गया है। ये न्यूज इमर्जिंग स्पोर्ट्स इंडस्ट्री के लिए एक शॉक की तरह थी। But on the other hand देखा जाए तो पबजी बैन होने के बाद बहुत से गेमिंग क्रिएटर्स को रियलाइज हुआ कि वो सिर्फ एक गेम पर डिपेंडेंट नहीं रह सकते और ऑडियंस भी काफी सारे अलग अलग गेम्स देखने लगे, जिसके चलते पीसी गेम्स एंड बाकी मोबाइल गेम्स को भी इंडिया में रिकग्निशन मिला। तभी लोगों ने बाकी दूसरे गेम्स जैसे कि माइनक्राफ्ट एंड जीटीए वगैरह खेलने शुरू करे और उस टाइम lockdown भी चल रहा था जो इन गेम्स के लिए सोने पे सुहागा जैसा था। लोगों ने इन गेम्स पर कंटेंट बनाए एंड कईयों ने तो अपने करियर भी बिल्ड करे। उनमें से एक मैं भी था। मेरा चैनल भी lockdown के टाइम पर ही काफी ज्यादा ग्रो हुआ था और ऐसे न जाने कितने हजारों क्रिएटर्स का करियर बिल्ड हुआ lockdown में। प्लस अच्छी चीज ये हुई कि इंडिया में पबजी का एक लार्ज ऑडियंस बेस होने की वजह से ये थोड़े ही टाइम बाद बीजीएमआई के नाम से इंडिया में वापस आ गया और जो पबजी प्लेयर्स थे उन्होंने इसे वापस से खेलना शुरू कर दिया। lockdown वो टाइम था जब बहुत से इंडियन स्टूडियोज ये भी सोचने लगे कि यार कब तक बाहर के ट्रिपल ए टाइटल्स या फिर दूसरे गेम्स पर वर्क करते रहेंगे, रिस्क लेते हैं, अपना खुद का गेम बनाते हैं। पबजी के बैन के जस्ट बाद ही फौजी अनाउंस हुआ जो एक फेल्ड अटेम्प्ट था क्योंकि वो अपॉर्चुनिटी पे कैश इन करने के लिए जल्दबाजी में निकाला गया था। खैर उसके बिहाइंड द सीन्स पे मैंने अलग वीडियो बना रखी है, लेकिन हाँ फिर बहुत से स्टूडियोज ने एक ऑनेस्ट अटेम्प्ट भी किया अपने खुद के गेम्स बनाने का। लाइक पुणे में बेस्ड सुपर गेमिंग ने इसी जॉनरा की similar game Indus battle royale पे वर्क स्टार्ट कर दिया। Then RMG unicorn, MPL ने भी खुद का battle royale underworld gang wars पे वर्क करना शुरू कर दिया under the label of Mayhem studios. फिर राजी एंड एंशिएंट एपिक को कैसे भूल सकते हैं, आज भी वो बेस्ट इंडियन आईपी है गेम्स में and even the game awards में भी बेस्ट इंडी गेम्स के लिए वो नॉमिनेट हुआ था। इनकी स्टोरी भी काफी टफ है जहां डेवलपर्स को अपना घर तक गिरवी रखना पड़ गया था गेम बनाने के लिए। इस पर भी खैर हमने अलग वीडियो बना रखी है। बाकी रिसेंट टाइम्स में फियर्स टू फैथम गेम भी बहुत ज्यादा पॉपुलर हुआ है जिसे सोलो इंडियन डेवलपर नहीं बनाया एंड वो गेम ने बाहर की कंट्रीज में भी पॉपुलैरिटी हासिल करी है। फिर कमला तो सबसे रिसेंट इंडियन सक्सेस है ही, लेकिन इन सभी से बहुत पहले लॉन्च हुआ था लूडो किंग जो शायद इंडिया में बना मोस्ट डाउनलोडेड मोबाइल गेम है। इसके लाइफ टाइम डाउनलोड्स वन बिलियन के ऊपर है जिसकी वजह से ग्लोबली रैंक सिक्स पर आता है, जो अपनी Indian gaming industry के लिए कोई छोटी मोटी अचीवमेंट नहीं है। इवन फौजी भी वापस आ रहा है with a new name, with a new game and with a new team. आज के टाइम में देखा जाए तो अपनी Indian gaming industry काफी ज्यादा इवॉल्व हो चुकी है। इंटरनेशनली भी अब हमारी Indian gaming जर्नी की काफी चर्चे हैं। बाहर की कंपनी से अपने इंडियन स्टूडियोज को काम दिया जाता है एंड इनफैक्ट बहुत से गेम्स खुद इंडिया में ही बन रहे हैं। अगर आपको याद हो तो अभी कुछ साल पहले Prince of Persia Sands of Time का जो रीमेक था वो इंडिया में ही बन रहा था। ओरिजिनली पुणे एंड मुंबई में जो यूबिसॉफ्ट इंडिया की टीम है उन्हें काम दिया गया था और ये पूरे Indian game development industry के लिए काफी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी जिसमें डेवलपर्स को अपनी कैपेबिलिटीज और टैलेंट को global stage पर शोकेस करने का मौका मिलता। बट अनफॉर्चुनेटली इस प्रोजेक्ट को काफी सारे चैलेंजेस फेस करने पड़े and lack of proper documentation, unsuitable game engine, inexperienced leadership जैसे मेजर प्रॉब्लम्स की वजह से प्रोजेक्ट को यूबिसॉफ्ट मॉन्ट्रियल को ही दे दिया गया। आ, अभी तो मैं इधर इस टॉपिक पे ज्यादा बात करूंगा नहीं बिकॉज इस पर भी मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बना रखी है, आप चाहो तो उसे भी चेकआउट कर सकते हो। अब कोविड के बाद से इंडिया में इतने सारे लोगों ने गेम्स खेलने शुरू किए कि बाहर की कंपनीज भी इंडिया में गेमिंग को ग्रो करने में हेल्प करना चाहती थी। जैसे अगर आपको पता हो तो अभी थोड़े टाइम पहले ही Sony का इंडिया हीरो प्रोजेक्ट अनाउंस हुआ था, जिसमें बहुत से इंडियन गेम्स को सपोर्ट दिखाया गया। Basically Sony Indian game studios को सपोर्ट करना चाहता है ताकि वो गेम को और अच्छा बना सके और उनका गेम प्ले स्टेशन पर भी आ सके। ये चाइना के चाइना हीरो प्रोजेक्ट से भी सिमिलर है जो Sony ने चाइना के लिए किया था एंड काफी सक्सेसफुल भी रहा। एग्जाम्पल के लिए ब्लैक मिथ वुकोंग उसी का पार्ट था। अब इंडिया में इसके फर्स्ट बैच में Sony की तरफ से काफी सारे गेम्स अनाउंस किए गए थे जिन्हें प्ले स्टेशन फुल सपोर्ट कर रहा है। इस लिस्ट में Mukti, fish bowl and Suri the seventh note जैसे गेम्स भी शामिल है। इन गेम्स के डेवलपर्स की एक्साइटमेंट सही में नेक्स्ट लेवल होगी। आईएचपी के नेक्स्ट बैचेस के लिए भी इंडिया में बन रहे गेम्स को सेलेक्ट किया जा रहा है अभी। और सिर्फ Sony नहीं बल्कि कुछ और भी बाहर की जानी मानी कंपनीज हमारी इंडियन गेम डेवलपमेंट को सपोर्ट करना चाहती हैं। जैसे आप लोगों ने Krafton इंडिया की काफी सारी इन्वेस्टमेंट्स के बारे में तो सुना ही होगा। बीजीएमआई के मेकर्स ने इंडिया के गेम डेवलपमेंट इकोसिस्टम की ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए Krafton India gaming incubator KIGI launch किया था। ये प्रोग्राम सिलेक्टेड टीम्स को मेंटोरशिप, फाइनेंशियल सपोर्ट और रिसोर्सेज प्रोवाइड करता है ताकि वो अपने गेमिंग प्रोजेक्ट्स को सक्सेस तक ले जा सकें। पहले कोहॉर्ट में रीडायमेंशन गेम्स और शुरा गेम्स ऑलरेडी इंक्लूडेड है और अब नए एडिशन के साथ दोनाली गेम्स और अर्जुना studios भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन गए हैं। दोनाली गेम्स का गेम टेल ऑफ ऑनर एक Android strategy driven stealth puzzle game है, जबकि अर्जुना studios का गैंगस्टर कार्निवल एक mobile focused multiplayer battle royale game है। इस प्रोग्राम में टीम्स को मेंटोरशिप एंड फिफ्टी थाउजेंड डॉलर से लेकर वन फिफ्टी थाउजेंड डॉलर तक का फाइनेंशियल बैकिंग भी मिलता है। साथ ही गेम डेवलपमेंट में सपोर्ट, मार्केटिंग और बिजनेस स्ट्रैटेजी जैसे एरियाज में भी एक्सपर्ट से गाइडेंस मिलती है। दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक Krafton हमारी Indian gaming and technology startups में 171 मिलियन डॉलर से ज्यादा इन्वेस्ट कर चुका है, जैसे नॉटिलस मोबाइल में इन्वेस्ट करना, लोगों को सपोर्ट करना। इस इन्वेस्टमेंट की हेल्प से Indian gaming industry को ग्लोबल एक्सपोजर भी मिल रहा है और ज्यादा हाई क्वालिटी गेम्स पर भी काम चल रहा है। एंड then Xbox का ID at Xbox developer acceleration program भी इंडियन डेवलपर्स को सपोर्ट कर रहा है। इस प्रोग्राम का मकसद उन ऑब्स्टिकल्स को हटाना है जो कि डेवलपर्स फेस करते हैं अपने विजन को पूरा करने में। 2019 से Xbox ने नॉन रिकूपेबल फंडिंग भी शुरू की, जिसका मतलब है कि डेवलपर्स को फंडिंग वापस करने की भी जरूरत नहीं पड़ती। ये फंडिंग स्पेशली पोर्टिंग कॉस्ट के लिए दी जाती है, जिससे डेवलपर्स का गेम Xbox प्लेटफॉर्म पर आ सके। अभी फिलहाल the palace on the hill game इस प्रोग्राम का हिस्सा है और Xbox और भी इंडियन गेम्स को सपोर्ट कर रहा है, like Brocula, detective Dodson and पूरी लिस्ट आप देख ही सकते हो स्क्रीन पे। अब रिसेंट डेवलपमेंट्स को देखकर ना लगता है कि यार हमारी इंडस्ट्री इन्फ्लेक्शन पॉइंट पे है, जहां कुछ बड़े गेम्स डेवलपमेंट में तो हैं, बट अब डिपेंड करता है उनके आउटकम पे कि हमारी इंडस्ट्री कहां जाती है। सो, अपना फ्यूचर तो यार अपनी इंडस्ट्री के अपकमिंग गेम्स पर ही डिपेंड करता है। वैसे अब गवर्नमेंट भी गेम्स को सपोर्ट करने का प्लान कर रही है, जिसपे मैंने अलग वीडियो बना रखी है। सो, अगर सब कुछ सही रहा देन नेक्स्ट दस से पंद्रह साल में इंडिया की गेम डेवलपमेंट इंडस्ट्री बहुत बूम कर सकती है। मैंने रिसेंट वीडियो में बात करी थी कि इंडिया की गवर्नमेंट के क्या प्लान है गेमिंग को लेकर, वो जानने के लिए लेफ्ट वीडियो देखो और इस साल के सबसे बड़े गेम ब्लैक मिथ वुकोंग के राइज के बारे में जानने के लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो भाई लाइक कर दो, games gossip india चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए भाई keep gaming and keep gossiping.